नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्रोग्राम में और प्रोग्राम की शुरुआत मैनपुरी उपचुनाव से। मैनपुरी उपचुनाव को लेकर एक और जहां समाजवादी पार्टी पूरी तरह जीत को लेकर आश्वस्त दिखती नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी नेताओं की परेशानियां बढ़ गई हैं। बीजेपी आखिरकार समझ नहीं पा रही कि इस चुनाव को जीता जाए तो कैसे, क्योंकि बीजेपी ये सोच रही थी कि रघुराज शाक्य को उतार कर यहां पर जातिगत कार्ड खेला जाएगा और इसका नुकसान समाजवादी पार्टी को होगा, लेकिन जो सोचा गया था वैसा हो नहीं पाया और मैनपुरी की जनता ने जिस तरह तस्वीर को पलट दिया उससे ये साफ तौर पर जाहिर होता है कि बहुत बड़ा नुकसान मैनपुरी में भाजपा को होता नजर आएगा। तो क्या वाकई मैनपुरी चुनाव में इस बार सबसे बड़ा झटका बीजेपी को लग रहा है और क्या यहां से शुरुआत है समाजवादी पार्टी के विजय की? लेकिन इन सब के बीच जी हां, dimple यादव मुलायम सिंह यादव पर भड़की हैं, नाराज हो रही हैं। क्यों नाराज हो रही हैं, मैं अपने दर्शकों को बता देता हूं। नाराजगी की वजह यह है कि वो ये कह रही हैं कि अगर रघुराज शाक्य जैसे नेता को बहुत पहले पहचान लिया होता, नेताजी ने बहुत पहले भाप गए होते कि रघुराज शाक्य इतने शातिर हैं और उन्हें वो राजनीति के गुण और आ, मतलब तमाम तरह की चीजें नहीं सिखाते, तो आज वो उनके समक्ष ना खड़े होते, वो डिंपल के समर्थन, डिंपल के विपक्ष में ना खड़े होते, नेताजी के विपक्ष में ना खड़े होते। तो क्या वाकई रघुराज शाक्य को राजनीति के दांव पे सिखाकर या राजनीति के गुण सिखाकर फंस गए नेताजी? नेहा हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ी हुई हैं। नेहा, बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में। और मेरा सवाल ये है कि नेताजी पर नाराज हो रही हैं dimple यादव, वजह ये है कि वो कह रही हैं कि अगर रघुराज शाक्य को नेताजी कुछ ना बताते, कुछ ना सिखाते तो आज वो टक्कर में नहीं उतरते, तो क्या उनकी नाराजगी की वजह ठीक है?
देखिए, जहां तक अगर देखा जाए तो उनकी नाराजगी की वजह ठीक भी है यहाँ पर, क्योंकि देखिए रघुराज शाक्य जब पता चला, जब यहाँ भाजपा ने उनका नाम घोषित किया कि वो यहाँ dimple यादव के अगेंस्ट खड़े हो रहे हैं, यानी कि समाजवादी पार्टी के खिलाफ वो खड़े हैं, और ये वही रघुराज शाक्य हैं जो मुलायम सिंह यादव से राजनीति के सारे दांव पेच खेलने जिन्होंने सीखे हैं। उसके बाद पता चला कि वो मुलायम सिंह यादव और shivpal yadav को अपना गुरु मानते हैं। यहाँ उन्होंने ये बात खुद कही और जैसे ही उन्होंने भाजपा का नाम यहाँ घोषित किया, एकदम मुलायम सिंह यादव की जो समाधि है वहां पर पुष्प अर्पित करने वो जाते हैं। वो उनका उस वक्त उनका ये बयान आता है कि मैं मुलायम सिंह यादव को अपना गुरु मानता हूं। तो देखिए कहीं ना कहीं dimple यादव ने भी ये बात सही कही है कि अगर आज मुलायम सिंह यादव उनको सारे दाव पेच ना सिखाते तो आज वो हमारी पार्टी के अगेंस्ट ना खड़े होते, हो सकता है कि वो हमारे ही साथ यहाँ पर खड़े होते नजर आते।
यह एक सवाल ये भी है कि शाक्य समुदाय के दम पर उछल रहे थे रघुराज शाक्य की वोट बांट लेंगे, पूरा शाक्य समुदाय मेरे साथ है, लेकिन इस बार शाक्य समुदाय की भी नाराजगी है। वो कह रहे हैं कि हम तो बहुत पहले से नेताजी के साथ हैं, हम बहुत पहले से समाजवादी पार्टी के साथ हैं, तो ऐसे में वोट बंटने की बात तो हो ही नहीं रही है।
देखिए, मैनपुरी की वोट बैंक की अगर मैं बात करूँ तो शायद मैनपुरी में सारा जो वोट बैंक होता था वो यहाँ यादव परिवार के पास ही जाता था, यानी कि समाजवादी पार्टी के पास जाता था। अब यहाँ ये बात हो रही, जैसे कि आपने कहा कि जो शाक्य वोट बैंक है वो भी ये कह रहा है कि हम तो मतलब यादव परिवार के साथ ही रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर कुछ हो सकता है, मैं ये नहीं कहूँगी कि इस बार समाजवादी पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ वहां पर जीतती नजर आएगी हर बार की तरह। ये हो सकता है कि अगर वहां साढ़े तीन लाख वोट बैंक शाक्य का है तो देखिए उसमें से मैं कहूंगी कि कुछ वोट बैंक आज भी भाजपा के साथ रहेगा ही रहेगा, यानी कि रघुराज शाक्य का साथ देगा और बाकी का जो बचा हुआ वोट बैंक है वो यहाँ पर dimple यादव के खाते में जा सकता है। और यादव का वोट बैंक साढ़े चार लाख है मैनपुरी में, वो तो वहां जाना ही है समाजवादी पार्टी के पास। तो देखिए कुछ प्रतिशत तो यहाँ भाजपा के खाते में जरूर आएगा।
कुछ प्रतिशत चांस लग रहे हैं कि थोड़े बहुत वोट बटेंगे, लेकिन समुद्र में से एक लोटा जल आप निकाल लेते हैं तो फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि समुद्र का स्तर कम नहीं होता है। और सीधे तौर पर हम ये देख रहे हैं कि समाजवादी पार्टी अगर अपनी जीत को लेकर बात कर रही है या जीत को लेकर आश्वस्त है, तो इससे एक बात तो साफ जरूर जाहिर हो जाती है कि समाजवादी पार्टी के साथ जनता खड़ी है, विपक्ष खड़ा है और बाकायदा नेताजी को जिस तरह पहले जनता याद किया करती थी, उनके सपोर्ट में रहती थी, आज वही दिखता नजर आ रहा है। क्रांति इस बीच हमारे साथ जुड़ी हुई हैं और क्रांति भी लगातार इन मुद्दों पर खबरों को कवर कर रही है। क्रांति, मैनपुरी की विरासत को बचाने के लिए दोनों तरफ से लड़ाइयां हैं, भाजपा और समाजवादी पार्टी, लेकिन इस महामुकाबले में जीत कौन रहा है और असली हकदार कौन है जो नेताजी की विरासत को संभाले, रघुराज शाक्य या dimple यादव?
देखिए, जाहिर सी बात है, इसमें कहने वाली बात है ही नहीं कुछ भी कि यहाँ पर दोनों के बीच में कौन जीत का असली हकदार है। अगर मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पर जीत का कोई अगर असली हकदार दिखाई दे रहा है तो वो यहाँ पर सीधे सीधे dimple यादव नजर आ रही है। क्योंकि देखिए रघुराज शाक्य की अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से जो है वो इस चुनाव से बाहर होते हुए नजर आ रहे हैं। पहला तो ये कि उन्होंने यहाँ पर जो है dimple यादव के खिलाफ उतर कर के ही सबसे बड़ी भूल कर दी है। दूसरा ये कि वो भाजपा के उम्मीदवार बनकर के आए। तीसरी बात ये कि वो यहाँ पर जो है अपना जो सपोर्ट जिस तरीके से भाजपा को दिखा रहे थे, लेकिन फिर भी आशीर्वाद mulayam singh yadav का लेने पहुंचे, तो कहीं ना कहीं ये भी मुद्दा सबसे ज़्यादा उठ करके सामने आ रहा है। अगर हम इसके आगे चल करके बात करें तो देखिए वो उस पर्सन को चुनौती देने का काम कर रहे हैं जिन्होंने उन्हें राजनीति के दाव पेच सिखाए थे। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हर तरफ से जो है शाक्य को लिए जो है बुरी खबर आती हुई नजर आ रही है और dimple यादव जो है वो एक असली हकदार के रूप में है।
dimple यादव एक असली हकदार के तौर पर देखे जा रहे हैं। देखिए, बहुत बड़े हद तक हम जो चुनाव से पहले के माहौल को देख रहे हैं उसे देखकर ये चीज़ वाकई समझ में जरूर आती है कि भले ही भाजपा ने शुरुआती वक्त में बहुत बड़ी-बड़ी डींगे मारनी शुरू कर दी थी, बहुत हद तक जीत को लेकर बात कर रहे थे, लेकिन वो तस्वीर अभी उतने हद तक नजर नहीं आ रही। देखिए, इसके पीछे की एक वजह यह भी है क्योंकि जिस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है, जिस तरह की स्थिति इस वक्त बनी हुई है, इसका साफ मतलब यह है कि समाजवादी पार्टी का जिस तरह से दबदबा मैनपुरी सीट पर देखा जा रहा है, इसका मतलब है कि वाकई जो जनता पहले थे, जो वोटर पहले थे, वो अभी भी उनके साथ जुड़े हुए हैं। और मुलायम सिंह यादव की देखिए जयंती के अवसर पर देखने को मिला कि जहां फल वितरण का कार्यक्रम किया गया समाजवादी पार्टी की तरफ से, ब्लड डोनेशन जैसे कामकाज, ब्लड डोनेशन जैसी प्रक्रिया को किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी देखा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी की जीत को लेकर जिस तरह से आ, सम, आ, पार्टी के नेता, तमाम नेता जिक्र कर रहे हैं, इसका साफ मतलब है कि आने वाले वक्त में रामपुर जैसी सीट भी वो आसानी से निकाल सकती है। लेकिन रघुराज शाक्य पर जनता बहुत ज्यादा नाराज है। उनका ये कहना है कि रघुराज शाक्य ने यह ठीक नहीं किया, नेताजी के सामने उतरकर उन्होंने नेताजी का अपमान किया है। नेताजी का सम्मान जो बहुत पहले से पूरा उत्तर प्रदेश करता रहा है, मैनपुरी की जनता करती रही है, सैफई, आजमगढ़, मैं अगर तमाम जिलों की बात करूं तो हर जगह उनका इटावा सम्मान होता रहा है। लेकिन जिस तरह से उनके शिष्य ने वहां उतरकर जो उनको चुनौती देने का काम किया है, ये बात ना मैनपुरी की जनता को पसंद आ रही है और ना ही समाजवादी पार्टी के नेताओं को। हालांकि shivpal yadav हों या फिर धर्मेंद्र सिंह यादव, तमाम ऐसे नेता कह रहे हैं कि चाहे भाजपा किसी को भी उतार दे, चाहे किसी की भी जीत को लेकर दावा करे, लेकिन वो जीत हो ही नहीं पाएगी, क्योंकि जनता पूरे निस्वार्थ भाव से समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ी है। और इस बार का जो मैनपुरी का उपचुनाव है वो दिलचस्प इसलिए भी हो गया क्योंकि कई बड़ी पार्टियों ने अपने कैंडिडेट को यहां पर नहीं खड़ा किया। बसपा, बहुजन समाजवादी पार्टी, जिन्होंने अपने कैंडिडेट को नहीं खड़ा किया, राजा भैया ने अपने कैंडिडेट को नहीं खड़ा किया। और ऐसे में ये देखा जा रहा है कि जिस तरह से पर्दे के पीछे रहकर बड़ा समर्थन समाजवादी पार्टी को मिल रहा है, तो बहुत बड़े हद तक की जो तस्वीर है उससे ये पता चल रहा है कि आने वाले वक्त में उत्तर प्रदेश में विपक्ष मजबूत तो हो ही रहा है और यही विपक्ष जो है वो भाजपा के लिए उत्तर प्रदेश में मुश्किलें खड़ी कर सकता है। फिलहाल की अगर बात करें तो रामपुर जैसे उपचुनाव को जीतने के लिए भी समाजवादी पार्टी पूरी कोशिश कर रही है। असीम रजा को यहाँ से चुनावी मैदान में उतारा गया है। असीम रजा क्या भाजपा के जो कैंडिडेट है आकाश सक्सेना, उन्हें हरा पाएंगे? हालांकि आकाश सक्सेना ने कहा कि इस बार रामपुर में बड़ा बदलाव करना है और बड़ा बदलाव करने की जो ठानी है उन्होंने, इससे पता चलता है कि रामपुर का जो उपचुनाव है वो भी बहुत ज्यादा दिलचस्प होता नजर आएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।